नमस्कार मैं हूँ अंकोर और आप देख रहे हैं सत हिंदी का नियोज बुलेटर एक नजर अब तक की सुख्यों पर भारत के मौझूदा चीफ जस्टिस दीवा चनचूण ने कहा कि नियाई पालिका की स्वतंतरता का मतलब यह नहीं है कि हमेशा सरकार के खिला फैसला दिया जाए इंडिन एक्सपरस के गुरूप के एक कारकरम में सीजय चनचूण ने कहा कि कुछ प्रैशर गुरूप हैं जो मीडिया का उप्योग करके अदालतों पर दवाव डालते हैं और अपने अनकूल फैसले लेने की कोशिश करते हैं उन्होंने नियाईपालका की निश्पक्षिता और पारदर्शिता को समझाते हुए कहा कि प्रमपरागत रूप से नियाईग स्वतंतरता को कारिपालका से स्वतंतरता के रूप में परवाचित किया गया था तो उनें बहुत सुथंत्र कहा गया Chief Justice ने कहा कि जब आप चुनाबी बॉंड पर फ़स्रा लेते हैं तो आप बहुत सुथंत्र हो जाते हैं लेकिन अगर फैसा सरकार के पुख्ष में आता है तो आप सुतंतर नहीं है लेकिन ये मेरी सुतंता की परिभाशा नहीं है वहीं कई मामलों में अदालतों दोरा जमानत ना दे जाने के मुद्धे पर सीजाय ने कहा कि सीजाय के रूप में उनके लिए ये गंभीर चिंता का विशे रहा क्योंकि मैंने यही कहा था कि जमानत अपबाद के बजाए नियम है वो संदेश ट्रायल कोड तक नहीं पहुचा है वो जमानत देने में अभी भी आनाकानी कर रहे है सीजाय ने कहा कि मैंने हमेशा कहा है कि मैंने A से Z तक अरनब से लेकर जुबैर तक को जमान दी है यही मेरा दर्शन है वरिश वकील दुशन दवे ने सीजाय चन्चूर की उस सिंता पर जवाब दिया कि इतिहास उन्हें कैसे याद रखेगा उनकी क्या लेगसी होगी दवेने करन थापर को दिया इंटर्वूई में कहा कि सीजाय चन्चूर की विरासत को भूल जाना बहतर है हमें भूल जाना चाहिए कि उनके कारिकाल में सीजाय के दफ्तर में क्या क्या हुआ और ये मैं जिमेदारी के साथ कह रहा हूँ जिसके बाद लोग इस पर टिपणी कर रहे हैं वो कह रहे हैं कि भाक्तों के अलाबा कोई भी उनके विचार से असेमत नहीं होगा सीजाय जिस प्रकार से अपने फैसलों पर जो कारण और तर्क दे रहे हैं और गणे शयतुर्ती पर मोदी को अपने घर पर बलाने पर जो सफाई दे रहे हैं वो गिल्टी मैंड की शब्दाबली है सीजाय जंद चूड़ी सब्दार रिटायर हो रहे हैं और उनकी जगह सुप्रीम कोर्ट के वरिश्तम जज जस्टिस संजीब खना अगले हफते से कारेभार समाह लेंगे इस बीच सीजाय के कारेकाल का मुलंकन हो रहा है और सीजाय निशाने पर भी हैं फिलहाल इस बीच दवायर ने एक रिपोर्ट चापी है जिसमें बताए गया है कि कैसे इस अगस्त में कुछ वकीलों को वरिश अधिवक्ता यानि सीनियर एडवोकेट्स का दरजा देने के संबंद में फुल कोर्ट मीटिंग में सीजाय को कुछ अन्य जजों के विरोध का सामना करना पड़ा था और ये बातचीत ठीकी बहस में बदल गई थी आरोपों की जड़ी लग गई थी जो नियायले में सीजाय और उनके साथी वरिश जजों के भीच बेहद असमानिक घटना है दवायर की रिपोर्ट में कहा गया है कि सूत्रों के मताबिक 14 अगस्त को ही इस बैठक में एक वकील को वरिश अधिवक्ता बनाय जानी की संभावना पर चर्चा हो रही थी जब दो जजों ने इसका विरोध किया उनका कहना था कि उक्तव अकील ने जी रहे के दोरान छोटे वयान दे कर अधालत को गुम्रह करने की कोशिश की थी सीजाय ने इन्हे आधिशों को इस पस्षिकरन देती हुए मनाने का प्रयास किया लेकिन बात नहीं मनी सूत्र ने दवायर को बताया कि जल्द ही ये बाचीद विवाद में बदल गई और उस इस्तर तक पहुँच गई जहां सीजाय ने एक जज से ये तक कहे दिया कि वो ध्यान रखें कि वो देश के प्रधान नयाधिस से बात कर रहे हैं बैटक में मौझूद एक जज ने दवायर को बताया कि मैं कई फूल कोर्ट मीटिंग में शामिल लहाँ हूँ जहां कई दफा मतभेद ये अलग-अलग राय सामने आती है लेकिन ये पहली बार था जब मैंने किसी सीजाय को इस तरह अपने पद की धौस जमाते हुए दिख दिखेल को वरिश अधिभकता के बतोर नामित करने का फैसला किया एक अन्य जज का कहना है कि सीजाय इस इस स्थिति को बहतर तरीकी से समाल सकते थे। किसी अन्य जज को अपने सीजाय होने की दौर ठिखाना साही बात नहीं है हम्मेंसे कई लोगों को हैरानी हुई कि वो क जोप पर भरोसा करने का अग रह किया उन्होंने कहा कि नियाई पालिका और कारिपालिका के बीच संबाद भले ही इन में से कुछ आदान प्रदान सामाजिक स्टेटिंग्स में हो अदालत के कामकाज ही एक नियमित अनिवारिता है जैसा कि मैंने कहा कि डील इस तरह यानि ऐस खबर आई सुप्रीम कोट ने हाई कोट के फैसरे को खारज कर दिया है ऍग कि मदर्जा एक्ट संविदान का उलंगन नहीं है सूप्रिम कोट ने चाहरा करेंगते बास तो मार्द के प्रदानिक बताए शात्रों का दाखिला सामान इ देश दिया गया था हाना कि फोट ने 5 अप्राइल को हाइज कोट के फैसले पर सुक लगा दिए थी सुप्रिम कोट के फैसले के बाद साफ हो गया है कि यूपी के मदरसे चलते नहेंगे सुप्रीम कोट ने कहा कि सरकार मदरसों में क्वालिटी एजूकेशन के लिए इसको रेगुलेट कर सकती है उतरपदेश में योगी सरकार ने पुलिस महानदेशक यानि डीजीपी की नियुक्ति को लेकर कैबिनेट में एक परस्ताव पास किया इसके बाद अब डीजीपी के चैन के लिए यूपीएसी यानि संग लोक सेवा आयोक को नाम भेजनी के जरुवत नहीं होगी राज खुद ही नाम तै कर सकेगा बता देएं कि उत्रपदेश में डीजीपी की तैनाती लंबे समय से केंद्र और उत्रपदेश सरकार के पीज वेवात का विशय बनती रही एक जुलाई दोहजार इकिस को डीओ पीटी की संतुति के बाद 1987 बैज के IPS मुकूल गोयल को डीजीपी बना गया था लेकिन 10 महीने बाद ही 11 माई 2022 को मुकूल गोयल को उत्रपदेश सरकार ने पद से हटा दिया और डीजीपी से डीजी डिफेंस बना दिया इस संबन्द में जब संग लोक सिबायोगने उत्रपदेश सरकार से वजय पूछी तो यूपी सरकार ने जवाब दिया कि मुकूल गोयल डीजीपी बनने के लायक नहीं थे वर्शता के साथ साथ शमता भी होनी चाहिए बीजेपी के वर्शनेता और महरास के डिप्टी सीम देवधन फटनमिस का एंसीपी उमीदवार नवाब मलिक को लेकर बड़ा बयान सामने आया एक इंटर्वी के दौरान उनसे पूछा गया कि आपके विरोध करने के बाबजूद अजित पबार ने नवाब मलिक को टिकेट दिया इस पर उन्होंने कहा कि मुझे निश्चित रूप से ऐसा लगता है कि अजित पबार की पार्टी ने ये सही काम नहीं किया उन्हें ऐसा नहीं करना चाहिए था हमने उनसे इस पर शब्दों में कहा था इसके बाब जूद उन्होंने ऐसा किया इसलिए हमारी पार्टी ने वहाँ पर शिप्षेना का एक कैंडिडेट भी उतार दिया है हम शिप्षेना का काम करेंगे भारत के विदेश मंत्री एस जाशंकर ने कनाडा के हिंदू सवा मंदिर में हुई घटना को बहुत चिंताजनक पताया और शिलिया के आधिकारिक दोरे पर गए एस जाशंकर से पूछा गया कि क्या इस तरह की घटना से भारत और कनाडा के बीच राजनिक तनाव बढ़ सकता है एस जाशंकर ने कहा कि कनाडा में हिंदू मंदिर पर जो कुछ हुआ वो जाहिर तोर पर काफी चिंताजनक है जरिये घटना के आलोचना की थी अमेरिका में राश्पती चुनाव के लिए वोटिंग शुरू होने से पहले डेमोक्रेटिक पार्टी की उम्मेदबार कमला हैरेस के समर्थन में तमिलनाडू के गाउं थुलासेंद्रा पुरम में पोस्टर लगा गया है कमला हैरेस के नाना और नानी भारत के दक्षिनी शहर चैन्नाई से 300 किलोमीटर दूर एक छोटे से गाउं थुलासेंद्रा पुरम में रहते थे बतादें अमेरिकी राश्पती चुनाबों में डेमोक्रेटिक पार्टी की उमेदबार कमला हैरेस का मुकाबला पूर्व राश्पती और रिपब्लिंगन पार्टी की उमेदबार टर्म से है हाला कि कुछ जगहों पर भगबा कपड़े पहन कर होद को संत कहने वाले लोगों ने भी टरंप की जीत के लिए यग्ग किये हैं अमेरिका के अगले राश्पति को चुनने के क्लिए कुछ घंटों में वोटिंग शुरू होने वाली है इन चुनाबों पर दुनिया भर की नजर बनी हुई है माना जा रहा है कि इस बार का मुकाबला काफी करीबी हो सकता है अब तक के सुर्खों में इतना ही बाकी खबरों के लिए बने रहे है सत्तिहंदी.com के साथ